उल्टी से तुरंत मिलेगी राहत। उल्टी आने के कई कारण हो सकते हैं। कई बार कुछ उल्टा सीधा खा लेने से या ज़रूरत से ज़्यादा खा लेने से उल्टी आ सकती है। इसके अलावा कई अन्य स्वास्थ्य संबंधी कारणों से जैसे अपच, गैस, बुखार, माइग्रेन आदि की वजह से भी उल्टी आ सकती है। फूड पॉइजनिंग भी उल्टी आने का एक मुख्य कारण हो सकता है। जब भी हम कुछ ऐसा खा लेते हैं जो संक्रमित हो तो हमारी बॉडी उस हानिकारक और अनचाहे पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से उल्टी आती है। कई लोगों को यात्रा करने के दौरान भी उल्टी आने की समस्या होती है। गर्भवती महिलाओं में भी उल्टी आने की समस्या होना आम है। बार बार उल्टी होने से में शरीर में पानी की कमी हो सकती है, इसलिए इसका इलाज जरूरी है। उल्टी कोई भट गंभीर बीमारी नहीं है और इस समस्या के लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। उल्टी के कुछ ऐसे कारगर घरेलू नुस्खे हैं जो दादी नानी के ज़माने से इस्तेमाल होते चले आ रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको उल्टी रोकने के आसान और असरदार घरेलू नुस्खे बताएंगे। तुलसी का सेवन। तुलसी में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं। तुलसी का सेवन करने से उल्टी की समस्या में राहत मिलती है। उल्टी रोकने के लिए आप तुलसी के रस का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा तुलसी के रस में शहद मिलकर पीने से भी उल्टी नहीं आती। पुदीना। अगर बार बार उल्टी हो रही हो तो पुदीने का सेवन आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। एक चम्मच पुदीने की पत्ती के रस में नींबू का रस और शहद मिलाएं और दिन में तीन से चार बार इसका सेवन करें। उल्टी की समस्या से जल्द राहत मिलेगी। इसके अलावा आप पुदीने के पत्ते की चाय बनाकर भी सकते हैं। नींबू का सेवन। नींबू में सिट्रिक एसिड मौजूद होता है जो उल्टी रोकने में मदद करता है। नींबू में काला नमक लगाकर चाटने से उल्टी में राहत मिलती है। इसके अलावा गर्म पानी में नींबू का रस और नमक मिलाकर पीने से भी उल्टी में फायदा होता है। लौंग का सेवन। लौंग खाने से भी उल्टी की रोकथाम में मदद मिलती है। बार बार उल्टी हो रही हो तो लौंग और दालचीनी का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इसके लिए 250 ग्राम पानी में पाँच लौंग डालकर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तब इसमें थोड़ी सी मिश्री या चीनी मिलाकर पिएं। इस काढ़े को दिन में तीन चार बार पी सकते हैं। उल्टी रोकने में यह बहुत फायदेमंद नुस्खा है। अदरक का सेवन। अदरक हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। यह न सिर्फ सर्दी जुकाम में फायदा करता है बल्कि पाचन क्रिया ठीक रखता है। उल्टी ठीक करने में भी यह बहुत असरदार है। अदरक में ऐसे गुण मौजूद होते हैं जो उल्टी रोकने में फायदेमंद होते हैं। अदरक का रस और नींबू का रस बराबर मात्रा मिलाकर लेने से उल्टी नहीं आती। इसके अलावा एक चम्मच अदरक और प्याज का रस मिलाकर पीने से भी उल्टी की समस्या में लाभ होता है। आप चाहें तो अदरक की चाय में शहद डालकर भी पी सकते हैं। सौंफ। आपने अक्सर देखा होगा कि खाने के बाद सौंफ दी जाती है। सौंफ पाचन तंत्र को ठीक रखता है और इससे खाना पचाने में मदद मिलती है। सौंफ चबाने से पेट की समस्या दूर होती है, उल्टी में भी आराम मिलता है।
आप चाहें तो सौंफ की चाय बनाकर भी पी सकते हैं। इसके लिए एक कप पानी में सौंफ के बीज या सौंफ का पाउडर डालकर 10 मिनट तक उबाल लें और फिर इसे छान लें। इस चाय के सेवन से उल्टी में आराम मिलेगा। टमाटर का सेवन। टमाटर के इस्तेमाल से भी उल्टी की समस्या में आराम मिलता है। एक पका हुआ टमाटर लें और उसका रस निकाल लें। अब इस रस में तीन से चार छोटी इलायची और पाँच से छह काली मिर्च कूटकर मिला लें। इस रस के सेवन से उल्टी रोकने में लाभ मिलेगा। अनार का सेवन। अनार खाने से न केवल शरीर में खून की मात्रा बढ़ती है, बल्कि उल्टी की समस्या में भी आराम मिलता है। उल्टी आ रही हो तो अनार के दाने पीसकर इसमें थोड़ी सी काली मिर्च और नमक मिलाकर खाएं, उल्टी नहीं आएगी। महिलाओं को अनार का रस पिलाने से उल्टी आनी बंद हो जाती है। इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह जरूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।